बच्चों, लेखांकन का कार्य पूरी तरीके से एक प्रक्रियाबद्ध रूप में किया जाता है। जब हम जो भी व्यवहार करते हैं अपने व्यवसाय में, व्यापार में, उनका लेखा करते हैं तो हमने पिछले अध्यायों में देखा कि किस प्रकार हम उसको लेखांकन के अंतर्गत उसकी पंजी प्रविष्टियाँ करते हैं। ये पंजी प्रविष्टियाँ जब पूरी हो जाती है तो इन पंजी प्रविष्टियों के अपनी कुछ अलग-अलग प्रकृति होती है। जैसे कि हमने पिछले अध्याय में देखा, कुछ खाते होते हैं जो वास्तविक खाते कहलाते हैं, कुछ अवास्तविक खाते होते हैं और कुछ व्यक्तिगत खाते होते हैं। तो प्रकृति के आधार पर इन पंजी प्रविष्टियों के खातों को अलग-अलग भागों में बांट देना या इनके जो व्यवहार है प्रकृति के आधार पर उनको वर्गीकृत करके अलग-अलग खातों में उनका लेखा कर देना, ये जो पूरा कार्य है ये जनरल प्रविष्टि के कार्य के समाप्त होने के बाद किया जाता है। तो जनरल प्रविष्टि के बाद हमारा जो अगला स्टेप होता है उसे हम कहते हैं खाता बही या खतौनी। कुल मिलाकर अगर हम खाता बही या खतौनी पर उन, उसके अर्थ पर एक नज़र डालें तो हमको एक देखने को ये बात मिलती है कि जनरल के जो व्यवहार होते हैं उनको उनकी प्रकृति के आधार पर अलग-अलग खातों में वर्गीकृत कर देना, उनका लेखा कर देना और उनके का विस्तृत उनकी जो जानकारी होती है उसको अलग-अलग खातों में लिपिबद्ध कर देना, लिख देना, ये सारा जो कार्य होता है वो खाता बही के अंतर्गत आता है। अब अगर हम बात करें इनकी कुछ परिभाषाओं की तो विभिन्न विद्वानों ने लेखा कर्म के अंतर्गत खाता बही की अपनी अलग-अलग परिभाषाएं दी है। आइए कुछ विद्वानों की परिभाषाओं पर एक नजर डालें।
प्रोफेसर एल सी क्रॉपर के अनुसार वह पुस्तक जिसमें एक व्यापारी के व्यवहारों को एक वर्गीकृत स्थायी रूप में लिखा जाता हो, वह खाता बही कहलाती है। जे आर बॉटलीबॉय के अनुसार खाता बही पुस्तकों की मुख्य पुस्तक है और इसी पुस्तक में समस्त व्यापारिक व्यवहारों को अंत में यथास्थान उनसे संबंधित वर्गीकृत रूप में खाते में लिखा जाता है।
तो आपने देखा कि सभी विद्वानों ने खाता बही को जनरल के आधार पर किया गया खातों का वर्गीकरण ही माना है। अब अगर इन परिभाषाओं और इन अर्थ के आधार पर अगर हम खाता बही के कुछ लक्षण या विशेषताओं पर एक नज़र डालें तो हमको क्या देखने को मिलता है, आइए देखते हैं।
सबसे पहली बात तो ये है कि ये हिसाब रखने की पुस्तक है। अलग-अलग खातों को, अलग-अलग व्यवहारों को अलग-अलग खातों में जब लिख दिया जाता है तो पर्टिकुलर उस खाते का एक अलग हिसाब बन जाता है। जैसे कि हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे कि किस प्रकार खातों को उनकी प्रकृति के अनुसार अलग-अलग वर्गीकृत किया जाता है और किस तरह से उसमें उसकी प्रकृति के जो खाते होते हैं उनका हिसाब रखा जाता है। दूसरा लक्षण ये है कि जनरल और सहायक बही इसका आधार होती है, यानी कि खाता बही में जिसे हम खतौनी कहते हैं, लेजर जिसे हम कहते हैं, उसका आधार क्या होता है, तो हम ये कह सकते हैं कि जनरल में जो जनरल प्रविष्टियां की गई हैं, पंजी प्रविष्टियां की गई हैं, एक तो वो, और दूसरा हमने देखा कि सहायक बही में जो हमने संक्षिप्त में एक ब्यौरा तैयार किया है वो, ये दोनों ही आधार बनते हैं जिनके आधार पर खाता बही में खतौनी की जाती है, खाता बही में अलग-अलग लेखे किए जाते हैं। तीसरी एक विशेषता हम देखें तो हमने जैसे हम बात कर रहे हैं कि प्रत्येक व्यवहार का अपना अलग-अलग लेखा इसके अंतर्गत हम बनाते हैं। वैसा ही चौथा इसका एक लक्षण ये है कि इसमें जो मदें होती है वो तिथिवार, मतलब अलग-अलग तिथि के हिसाब से लिखी जाती है। आगे हम जब खाता बही का फॉर्मेट देखेंगे, उसका प्रारूप देखेंगे, तो हम देखेंगे कि किस प्रकार डेबिट और क्रेडिट में अपने अलग-अलग जो तिथिवार मदें होती हैं उनको हम लिखते हैं। वैसे ही इसका अगला लक्षण हम देखें तो संक्षिप्त में होता है। बहुत सीधे शब्दों में एक एक अक्षर में हम लिख देते हैं क्रय, यानी कि क्रय से या क्रय को, विक्रय से या विक्रय को, इस तरह से हम बहुत शॉर्ट में खाता बही में खतौनी करते हैं। और इसकी एक विशेषता ये है कि यहाँ पर जो खाता बही का प्रारूप होता है वो निश्चित होता है। जो भी खाते हो, चाहे वो व्यक्तिगत हो, वास्तविक हो या अवास्तविक हो, प्रत्येक खाते को एक निश्चित प्रारूप के अंतर्गत ही तैयार किया जाता है। एक महत्वपूर्ण विशेषता इसके उद्देश्य को लेकर है कि इसको बनाने का उद्देश्य ये है कि प्रत्येक खातों की जो मदें हैं उनको अलग-अलग वर्गीकृत किया जा सके ताकि उनके बारे में अलग-अलग जानकारी बहुत आसानी से प्राप्त की जा सके। तो ये तो हमने बात कही इनके विशेषताओं की। अब जैसे कि हमने देखा कि वास्तव में ये जो खाता बही है ये जनरल पर आधारित होता है। पहले हम जनरल बनाते हैं और फिर उसके आधार पर हम लेजर पोस्टिंग करते हैं। तो जनरल और लेजर दोनों में अंतर क्या है, आइए इसके अंतर पर एक नजर डालें।
खाताबही और जनरल में अंतर। जनरल यानी कि पंजी प्रारंभिक लेखे की पुस्तक है, जबकि खाताबही वर्गीकरण की पुस्तक है।
दूसरा, पंजी में लेखा स्वतंत्र रूप से किया जाता है, जबकि खाता बही यानी कि लेजर में जनरल की सहायता से लेखा किया जाता है। तीसरा, पंजी यानी कि जनरल में लेखाकरण को पंजीकरण कहते हैं, जबकि खाता बही यानी कि लेजर में लेखाकरण को खतौनी कहा जाता है। चौथा, पंजी यानी कि जनरल तिथिवार लेखा करने की बही है, जबकि खाता बही विश्लेषणात्मक लेखा की बही है। पांचवा, पंजी में लेन देन के लेखे विस्तार से लिखे जाते हैं, जबकि खाता बही में सौदों को संक्षिप्त रूप में लिखा जाता है। छठवां, पंजी में आंकड़ों के वर्गीकरण के आधार पर सौदा होता है, जबकि खाता बही में आंकड़ों के वर्गीकरण का आधार खाता होता है। सातवां, पंजी न्यायालय में साक्ष्य के रूप में मान्य है, जबकि खाता बही न्यायालय में तुलनात्मक रूप से कम मान्य है।
तो आपने देखा जनरल और लेजर यानी कि पंजी प्रविष्टि और खाता बही में क्या अंतर है। अब आइए देखते हैं कि खाता बही क्यों बनाया जाता है। हमने देखा कि जनरल में हमने सारे व्यवहारों की पंजी प्रविष्टि अलग-अलग रूप से कर दी, उससे हमको ये जानकारी मिल जाती है कि हमने किस तरह के व्यवहार किए, कितना माल खरीदा, नगद या उधार खरीदा, या फिर कितना माल बेचा, नगद या उधार बेचा, किस व्यक्ति को भुगतान किया या किस व्यक्ति से भुगतान प्राप्त किया। तो ये सारी जानकारियां हमको जनरल से मिल जाती हैं और फिर भी हम खाता बही बनाते हैं जनरल के आधार पर। तो ऐसे कौन से कारण हैं, क्या आवश्यकता है कि हमको जनरल बनाना पड़ता है? आइए इसकी आवश्यकता, महत्व या लाभ पर एक नजर डालें। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि जनरल के आधार पर जब खाता बही बनाया जाता है तो इसमें लेखों का वर्गीकरण कर दिया जाता है। जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि एक ही जनरल में जो बहुत सारी एंट्रीज होती है उनके आधार पर हम बहुत से खाते बना सकते हैं। जैसे इस जनरल एंट्री के आधार पर हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमने इसके आधार पर पूंजी खाता बनाया, रोकड़ खाता बनाया, क्रय खाता बनाया, विक्रय खाता बनाया। तो इतने सारे खाते हमने इसके आधार पर बना लिए। अब ये जो अलग-अलग लेखे हैं इसके आधार पर हमने इन लेखों का, खातों का वर्गीकरण कर दिया है। तो एक तो ये वर्गीकरण करने में सहायक होते हैं, दूसरा इसलिए भी बनाया जाता है ताकि समय की बचत हो सके। अब इन्हीं के आधार पर हमको मान लीजिए कि क्रय के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है कि व्यवसाय में हमने कितना क्रय किया, कितने माल का हमने क्रय किया, तो हम सिर्फ क्रय खाता को देखेंगे और बहुत आसानी से बता देंगे कि हमने इतनी वस्तु का क्रय किया।
या फिर इतनी क्रय की गई वस्तु हमारे व्यवसाय में है। अगर हम पूंजी की जानकारी चाहें तो बहुत आसानी से पूंजी खाता को देखेंगे और बता देंगे कि व्यवसाय में पूंजी की क्या स्थिति है। वैसे ही कई बार हमको रोकड़ की जानकारी की ज़रूरत पड़ती है। अक्सर रोकड़ के बारे में जानकारी होनी चाहिए व्यापार में कि कितनी रोकड़ थी, कितनी खर्च हुई, कितनी और हमने प्राप्त की और अब हमारे पास रोकड़ का शेष कितना बचा है। तो अगर हमको ये ज्ञात करना है तो हम बहुत आसानी से रोकड़ खाते पर एक नज़र डालेंगे और हम आसानी से पता लगा लेंगे कि कितना पैसा हमारे पास कहाँ से आया, कितना पैसा हमने कहाँ पे खर्च किया और अब जबकि हमने ये रोकड़ खाता बंद कर दिया तो हमारे पास कितना पैसा बचा है। तो ये समय की बचत होती है। इससे अलग-अलग खातों के बारे में हम जो हमारी आवश्यकता है उसके अनुसार हम जानकारी बहुत आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक इसी तरह एक लाभ ये भी होता है कि सौदों को देखने में सुविधा होती है। कई बार जबकि हम अलग-अलग खतौनी नहीं करते, जनरल में हमको ढूंढना पड़ता है कि अगर किसी व्यक्ति से संबंधित व्यवहार हमको ढूंढना हो तो पूरे जनरल एंट्रीज को हमको एक बार देखना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है कि किस व्यक्ति से हमने कौन सा सौदा किया, चाहे वो क्रय से संबंधित हो, चाहे विक्रय से संबंधित हो, संपत्तियों के क्रय विक्रय से संबंधित हो, इस तरह से। लेकिन जब इन्हीं संपत्तियों का या क्रय का या विक्रय का अगर हम अलग-अलग वर्गीकरण, अलग-अलग खाते जब हम बना देते हैं तो जिससे संबंधित खाते, जिससे संबंधित सौदे हमको देखने होते हैं वो बहुत आसानी से उससे संबंधित खाते में देख सकते हैं। दूसरा एक महत्व इसका ये भी हो सकता है कि इसके आधार पर अंतिम खाते बनाने में सुविधा होती है। आगे आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि किस प्रकार हम अपने वास्तविक अवास्तविक खातों के लाभ के आधार पर उनके जो शेष होते हैं उनके आधार पर प्रत्यक्ष व्यय और अप्रत्यक्ष व्यय का पता लगाते हैं और फिर उसके आधार पर हम अंतिम खातों तक पहुंचने का प्रयास करते हैं। तो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि जनरल के आधार पर बनाया गया ये जो लेजर है, खाता बही है, ये आगे चलकर अंतिम खातों का आधार बनता है, यानी कि इन्हीं के शेषों के आधार पर हम अंतिम खाता तैयार कर पाते हैं। ठीक इसी तरह से हम यहाँ पे देखते हैं कि लेखों के गणितीय शुद्धता की जांच हो जाती है। जनरल में हमने जो लेखे किए हैं उनके आधार पर हम लेजर बनाते हैं और लेजर में जो शेष आता है, बैलेंस जो हम ट्रांसफ़र करते हैं, जब हम इसका इसके क्रियात्मक प्रश्न हल करेंगे तो हम देखेंगे कि जब हम बैलेंस ट्रांसफ़र करते हैं, जैसे आप यहाँ पे खाते में देख रहे हैं कि यहाँ पे हम लिखते हैं by balance B D brought down या सी डी कैरिड डाउन, तो इस तरह से जब हम बैलेंस लिखते हैं तो ये जो शेष होते हैं आगे चलकर इनको हम तलपट में लिखते हैं, ट्रायल बैलेंस में लिखते हैं और फिर ट्रायल बैलेंस को हम टैली करते हैं, देखते हैं कि ट्रायल बैलेंस क्या बराबर आ रहा है। अगर बराबर आता है तो हम ये मानते हैं कि हमने जनरल से लेजर में जो पोस्टिंग की है, जो अमाउंट हमने लिखी है वो सही है।
और लेकिन कई बार जब ये बैलेंस बराबर नहीं आता है तो हमको अशुद्धियों का पता चलता है, ये पता चलता है कि कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक हुई है। हो सकता है जब हमने जनरल किया हो तो जनरल एंट्री हमने सही पास की हो, लेकिन हमने अमाउंट गलत लिख दी हो, या अमाउंट हमने सही लिखा लेकिन जनरल एंट्री में मिस्टेक हो गई जिसके हिस्से में जो अमाउंट डेबिट होनी चाहिए थी वो नहीं हुई, या किसी भी प्रकार की कोई भी मिस्टेक हो सकती है। तो ये जो लेजर के जो बैलेंसेस होते हैं एक कहीं ना कहीं वो गणितीय शुद्धता का आधार भी बनते हैं। उसके बाद एक यहाँ पर हमको एक लाभ ये भी देखने को मिलता है कि इससे हमको ओवरऑल जितने भी खाते हमने जनरल के आधार पर बनाए हैं सब के बारे में हम चाहे उनके शेष की बात करें, बैलेंस की बात करें, या फिर हम बात करें कि उनके व्यवहार किस तरह के हुए, पूरी की पूरी जानकारी हमको लेजर के माध्यम से प्राप्त हो जाती है। साथ ही इसके एक, इसका एक महत्वपूर्ण लाभ ये है कि विभिन्न सौदे जो संपत्ति और दायित्वों से रिलेटेड होते हैं उनके लिए भी हम अब आगे हम देखेंगे कि किस प्रकार से हम संपत्ति और दायित्व से संबंधित खातों का निर्माण करते हैं। तो जब हम संपत्ति और दायित्वों के खाते का निर्माण करते हैं और उसके शेष को देखते हैं तो उसके शेष के आधार पर बहुत आसानी से हम पता लगा लेते हैं कि व्यवसाय में संपत्ति और दायित्व की क्या स्थिति है। ठीक इसी तरह आर्थिक स्थिति की भी जानकारी हमको होती है। हमने अभी देखा इसी में कि किस प्रकार जब हम खातों के शेष निकालते हैं और वो जो शेष होते हैं वो कहीं ना कहीं अंतिम खातों का आधार बनते हैं। तो ये जो अंतिम खाते होते हैं इन्हीं के आधार पर जब स्थिति विवरण बनाया जाता है तो ये जो स्थिति विवरण होता है ये पूरे फर्म की आर्थिक स्थिति का द्योतक होता है, आर्थिक स्थिति को ये दर्शाता है। तो कहीं ना कहीं घूम फिर के हम ये भी कह सकते हैं कि खाता बही का निर्माण व्यवसाय की आर्थिक स्थिति का ज्ञान कराने में भी सहायक सिद्ध होता है। और साथ ही साथ ये खाता बही के अंतर्गत जो लेखे होते हैं ये क्योंकि प्रमाणित होते हैं, हमने जो जनरल एंट्रीज की है वो किस डेट की है, उनका क्रमांक क्या था, इस सब के आधार पर हम खतौनी करते हैं। तो जरूरत पड़ने पर न्यायालय में प्रमाण के रूप में भी इनको प्रस्तुत किया जा सकता है। तो अब आइए खाता बही के प्रारूप पर एक नजर डालें, किस तरह से हमको किस प्रारूप के अंतर्गत हमको क्रियात्मक प्रश्नों को बनाना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि आठ कॉलम वाला एक खाता यहाँ पर बनता है। सबसे पहले ऊपर हम शीर्षक डालते हैं खाता बही, और वास्तव में ये जो आठ कॉलम है ये चार चार के कॉलम में बटे हुए होते हैं। शुरू के जो चार कॉलम है वो डेबिट साइड के कॉलम कहलाते हैं और उसके बाद के जो चार कॉलम है वो क्रेडिट साइड के कॉलम कहलाते हैं। इसलिए हम प्रारंभ में ही यहाँ ऊपर में डेबिट और एक कॉर्नर में क्रेडिट लिख देते हैं।
अब डेबिट साइड के चार कॉर्नर, चार कॉलम कौन-कौन से होते हैं? तो पहला कॉलम जो होता है वो होता है डेट यानी कि तिथि का। दूसरा कॉलम जो होता है वो होता है पर्टिकुलर यानी कि विवरण का। तीसरा कॉलम जो होता है वो होता है जेएफ यानी कि जनरल का पृष्ठ, यानी हमने जैसे बात की कि जब हम जनरल के आधार पर लेजर में पोस्टिंग करते हैं तो वहां पर जिस लेजर को का हम यहाँ पर विवरण लिख रहे हैं हमको ये लिखना पड़ता है कि किस पंजी से, पंजी के किस पेज से हम उठाकर उस प्रविष्टि को खाता बही में ला रहे हैं, ताकि क्रॉस चेक करना हो, वापस उसको हमको देखना हो तो बहुत आसानी से हम उसको देख सकते हैं। तो पर्टिकुलर के बाद एक जेएफ का एक कॉलम यहाँ पर हम देखते हैं जनरल पृष्ठ का, और उसके बाद जो कॉलम आता है वो आता है अमाउंट यानी कि राशि का। तो ये चार कॉलम जो हो गए वो डेबिट साइड के हो गए, और बिल्कुल ऐसे ही चार कॉलम जो होते हैं वो क्रेडिट साइड के हो जाते हैं, यानी कि फिर से तिथि, डेट, विवरण, पर्टिकुलर, जेएफ और अमाउंट। इस तरह से चार कॉलम डेबिट के और चार कॉलम क्रेडिट के, कुल मिलाकर आठ कॉलम हम यहाँ पर इसके फॉर्मेट के अंतर्गत बनाते हैं। यहाँ हमको ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले यहाँ पे हमको शीर्षक डाल लेना है कि ये जो, हालांकि खाता बही हम लिखते ही हैं, लेकिन कि कौन सा खाता है ये, क्रय खाता है, विक्रय खाता है, रोकड़ खाता है, किसी व्यक्ति का व्यक्तिगत खाता है, संपत्ति खाता है, जो भी है, शीर्षक हमको डालना यहाँ पर बहुत जरूरी है। अब अगर हम बात करें इसमें प्राथमिकता का क्रम क्या होता है, जब हम जनरल एंट्री कर लेते हैं तो हम देखते हैं कि जनरल एंट्रीज में इतने सारे खाते प्रभावित होते हैं कि हम चाहे तो पूरे के पूरे खाते बना लेते हैं। अगर हम परीक्षा के दृष्टिकोण से बात करें तो परीक्षा में स्पेशली बता दिया जाता है कि इन पंजी प्रविष्टियों के आधार पर आपको कौन-कौन से खाते बनाने हैं, लेकिन आप अपनी प्रैक्टिस के लिए जितने ज़्यादा खाते बनाएं उतना अच्छा है आपके लिए। बात करें अगर हम क्रम की, तो एक निश्चित क्रम अगर निर्धारित किया जाता है तो सबसे पहले पूरी की पूरी पंजी प्रविष्टि के अकॉर्डिंग हम बनाते हैं पूंजी खाता और उसके बाद अन्य वास्तविक खाता हम बनाते हैं। क्योंकि जब भी हम जनरल एंट्री करते हैं तो आप देखते होंगे कि हमारी जो एंट्री होती है वो फर्स्ट एंट्री जो होती है उसमें हम व्यापार खाता डेबिट पूंजी खाता से इस तरह की एंट्री करते हैं जबकि हम व्यापार प्रारंभ करते हैं। तो पूंजी खाता हम सबसे पहले बना लेते हैं, उसके बाद हम निर्माण शुरू करते हैं वास्तविक, उसके बाद हम बनाते हैं अन्य जो व्यक्तिगत खाते होते हैं, जो किसी व्यक्ति का जो खाता प्रभावित होता है वो हम बनाते हैं, और उसके बाद फिर हम वास्तविक खाता बनाते हैं। तो वास्तविक खाता जैसे कि हमने जनरल के जो कॉन्सेप्ट हमने पढ़े थे उसमें हमने देखा था कि इसके अंतर्गत हम क्रय खाता बनाते हैं, विक्रय खाता बनाएंगे, क्रय वापसी खाता बनाएंगे, विक्रय वापसी खाता बनाएंगे, और इसके साथ साथ हम जब तीसरे क्रम में आएंगे तो हम बहुत सारे नॉमिनल अकाउंट बनाएंगे।
अवास्तविक खाते बनाएंगे। उसके अंतर्गत हम देखेंगे कि इस पूरी जनरल एंट्री में कौन-कौन से इनकम और कौन-कौन से एक्सपेंसेस जो है आय और व्यय है वो प्रभावित हो रहे हैं, फिर हम उनके खाते बनाएंगे। तो ये क्रम रहता है, लेकिन कई बार हम जनरल के जो क्रम होते हैं उनमें हमको जो सबसे पहले दिख रहा है फिर उसके बाद दिख रहा है, इस तरह से हम जनरल के क्रम के आधार पर भी खातों का निर्माण कर सकते हैं। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात ये ध्यान में रखना बहुत जरूरी है कि खाता बही में किस खाते के नाम का प्रयोग करना है। तो एक चीज हमको बहुत विशेष रूप से ध्यान रखनी है कि जिस जो खाता हम बना रहे हैं उस खाते में उसी खाते का नाम नहीं आता है, क्योंकि वैसे भी अभी जब हम क्रियात्मक प्रश्नों को देखेंगे तो हम देखते हैं कि विपरीत प्रविष्टियां की जाती हैं। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर क्रय खाता बना रहे हैं तो किसी भी दशा में क्रय खाते के अंदर क्रय खाता से या क्रय खाता को नहीं आएगा। विक्रय खाता हम बना रहे हैं तो किसी भी दिशा दशा में विक्रय खाते के अंदर विक्रय खाता से या विक्रय खाता को नहीं आएगा। तो इस तरह की कोई त्रुटि ना हो, इसका आपको ध्यान रखना है। अब आइए खाता बही में खतौनी करने संबंधी कुछ व्यवहारिक आधारों को देखें, किस प्रकार किन चीजों को ध्यान में रखते हुए हम खाता बही में खतौनी करते हैं। कुछ उदाहरणों के आधार पर हम इनको समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले जैसे मान लीजिए एक जनरल एंट्री हमने करी और जनरल एंट्री का प्रश्न था नगद माल खरीदा। क्योंकि नगद माल हमने खरीदा है, यहाँ पर हमारी पंजी प्रविष्टि होगी purchase account debit to cash account. नगद माल हमने खरीदा है, माल व्यापार में आएगा इसलिए डेबिट होगा, तो परचेस अकाउंट को हमने डेबिट किया है। और नगद हमने खरीदा है, कैश परचेस किया है, तो कैश हमारे पास से व्यापार में जाएगी, तो गोल्डन रूल के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर कैश अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो गई purchase account debit to cash account. अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो खाते प्रभावित हो रहे हैं। कौन कौन से दो खाते? एक परचेस अकाउंट और एक कैश अकाउंट। अब मान लीजिए यहाँ पर हमको परचेस अकाउंट बनाना है, तो ये हमारा फॉर्मेट रहेगा जो हमने देखा पहले से। अब हमको, हमने यहाँ पे ऊपर शीर्षक डाल लिया परचेस अकाउंट। अब हमको फोकस करना है कि कौन सा अकाउंट हम बना रहे हैं। जब भी हम व्यवहारिक रूप से इन प्रश्नों को हल करें तो हमको ध्यान रखना है कि कौन सा अकाउंट, कौन सा सी खाता बही हम बना रहे हैं। तो यहाँ पर क्योंकि हम परचेस अकाउंट बना रहे हैं तो इस पूरी जनरल एंट्री में हमको फोकस करना है कि परचेस क्या हो रहा है। इस जनरल एंट्री में हम देख रहे हैं कि परचेस अकाउंट जो है वो डेबिट हो रहा है। तो क्योंकि परचेस अकाउंट डेबिट हो रहा है इसलिए परचेस अकाउंट के डेबिट साइड में हम यहाँ पे लिखेंगे टू कैश अकाउंट। जैसे कि हमने वीडियो में देखा कि विपरीत प्रत्येक प्रविष्टि के दो पक्ष होते हैं, हमने प्रारंभ में ही देखे थे, एक को हम डेबिट करते हैं, दूसरे को क्रेडिट, दोनों एक दूसरे के विपरीत। तो जिस अकाउंट को हम बना रहे हैं उस पर हम ध्यान देंगे कि वो क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है कि क्रेडिट हो रहा है। जैसे हमने देखा यहाँ पर परचेस अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो हम परचेस अकाउंट के डेबिट साइड में विपरीत अपोजिट एंट्रीज की क्या है, कैश। तो परचेस अकाउंट के डेबिट साइड में हम लिखेंगे टू कैश अकाउंट। सबसे पहले हम डेट डालेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे टू कैश अकाउंट। जनरल का जो नंबर अगर दिया गया है तो हम लिखेंगे, नहीं तो हम ब्लैंक छोड़ देते हैं, और उसके बाद हम उसकी अमाउंट लिखेंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पर सिर्फ पोस्टिंग करना सीख रहे हैं, किस प्रकार से हम अकाउंट को क्लोज करते हैं, किस प्रकार से हम डिटेल लिखते हैं, वो हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे। दूसरा एक एग्जाम्पल कि मान लीजिए यहाँ पर हमको कैश अकाउंट भी बनाना है, इसी में हमको कैश अकाउंट भी बनाना है। तो इस कंडीशन में हम फोकस करेंगे कि कैश अकाउंट क्या हो रहा है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि कैश अकाउंट जो है वो क्रेडिट हो रहा है। अब मान लीजिए ये हमारा कैश अकाउंट है, कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है, तो यहाँ हम कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में जो होता है अकाउंट उसके उस साइड में हम उसकी एंट्री करते हैं। कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है तो कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम विपरीत यानी कि बाय परचेस अकाउंट लिखेंगे। डेबिट में जब हम एंट्री करते हैं तो टू यूज करते हैं या से यूज करते हैं, हिंदी में बनाते हैं तो, और क्रेडिट में जब हम एंट्री करते हैं तो बाय यूज करते हैं या फिर को वर्ड का यूज करते हैं अगर हम हिंदी में बनाते हैं तो। तो यहाँ पर क्योंकि रोकड़ खाता क्रेडिट हो रहा है तो हम रोकड़ खाते के क्रेडिट में या कैश अकाउंट के क्रेडिट में हम लिखेंगे बाय परचेस अकाउंट और अमाउंट लिखेंगे। एक और एग्जाम्पल देखें, मान लीजिए यहाँ पर एक जनरल एंट्री दी गई है, नगद माल बेचा, कैश सेल। अब जब हम नगद माल बेचेंगे तो हमारे पास पैसा आएगा, कैश आएगा और माल जो है हमारे पास से वो जाएगा, जिसको हम विक्रय कहते हैं। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी cash account debit to sales. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि दो खाते प्रभावित हो रहे हैं, कौन-कौन से, एक तो कैश अकाउंट और दूसरा सेल्स। तो हम कैश अकाउंट भी बना सकते हैं, सेल्स अकाउंट भी बना सकते हैं। अगर हमको यहाँ पे सेल्स अकाउंट बनाना है तो हमको फोकस करना है कि इस जनरल एंट्री में सेल्स अकाउंट क्या हो रहा है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस जनरल एंट्री में सेल्स अकाउंट जो है वो क्रेडिट हो रहा है, तो हम इस सेल्स अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिख देंगे बाय कैश अकाउंट।
और अगर हम इसी एंट्री के आधार पर कैश अकाउंट बनाना चाहें तो हम इस कैश अकाउंट में देखेंगे कि एंट्री में, जनरल एंट्री में ये कैश क्या हो रहा है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि कैश अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो इस कैश अकाउंट के डेबिट साइड में हम लिख देंगे टू सेल्स अकाउंट। तो बहुत आसानी से हम इन प्रविष्टियों को कर पाते हैं, बस हमको थोड़ा सा अपना कंसेप्ट क्लियर रखना है और हमको बहुत ध्यान रखना है कि जब हम जनरल एंट्री हमने यहाँ पर लिख ली है तो हमको ये फोकस करना है कि जो अकाउंट हम बनाने जा रहे हैं वो क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है कि क्रेडिट हो रहा है। दूसरी चीज़ हमको ये देखनी है कि उसकी विपरीत प्रविष्टि जो है वो क्या है। इसी तरह से हम कुछ नॉमिनल अकाउंट्स भी बनाते हैं जब हम किसी प्रकार का कोई खर्च करते हैं या किसी प्रकार की कोई प्राप्ति होती है हमको। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक एंट्री है किराया नगद दिया, या किराया दिया को भी हम ये मानते हैं कि किराया नगद दिया, रेंट पेड, यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी rent account debit to cash, क्योंकि जब भी हम रेंट किसी भी प्रकार का एक्सपेंस करते हैं, एक्सपेंस अकाउंट हमेशा डेबिट होता है और जब भी हम एक्सपेंस करते हैं तो कैश हमारे पास से जाती है। तो यहाँ पर हम एंट्री करें रेंट डेबिट टू कैश, और मान लीजिए हमको रेंट अकाउंट बनाना है तो यहाँ हम रेंट अकाउंट फॉर्मेट बनाएंगे। अब हमको ये देखना है कि रेंट क्या हो रहा है, तो यहाँ जनरल एंट्री में हम देख रहे हैं कि रेंट अकाउंट जो है वो यहाँ पर डेबिट हो रहा है, तो रेंट अकाउंट के डेबिट साइड में हम लिख देंगे टू कैश। अब एक एग्जाम्पल हम देखते हैं जब किसी व्यक्ति से हमको कुछ प्राप्त होता है या हम किसी व्यक्ति को कुछ भुगतान करते हैं व्यक्तिगत खातों के अंतर्गत। मान लीजिए एक प्रश्न है हमारा अभय से प्राप्त, अभय से प्राप्त मान लीजिए पांच हजार रुपए। अब क्योंकि प्राप्त हो रहा है, प्राप्ति है, हमको आ, मिल रहा है पैसा, तो जनरल एंट्री हम इसकी करते हैं cash account debit to Abhay. यहाँ हमको अभय का खाता बनाना है, एक व्यक्तिगत खाता है अभय का। हम यहाँ पे फोकस करेंगे अभय क्या हो रहा है यहाँ पर, cash account debit to Abhay, यानी अभय क्रेडिट हो रहा है, तो अभय के अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम लिखेंगे बाय कैश। तो इस तरह से ये सारी प्रविष्टियां, चाहे वो व्यक्तिगत खाते से संबंधित हो, वास्तविक खाते से संबंधित हो या अवास्तविक खाते से संबंधित हो, बहुत ध्यान से पहले तो हमको इनकी जनरल एंट्री कर लेनी है और उसके बाद उस जनरल एंट्री को ध्यान में रखते हुए हमको इसका लेजर बनाना है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात ये कि प्रारंभ के कुछ क्वेश्चन में जब हम लेजर बनाना शुरू करेंगे तो हम पहले जनरल एंट्री बनाएँगे और जनरल एंट्री को देखते हुए फिर हम लेजर में उसकी पोस्टिंग करेंगे। लेकिन एक दूसरा नियम ये होता है, जब हम डायरेक्ट खतौनी जिसको कहते हैं सीधे प्रविष्टि की जाए, यानी कि उस कंडीशन में हम जनरल को अपने सामने नहीं रखते, जनरल हम नहीं बनाते, जनरल एंट्रीज को हम अपने माइंड में रखते हैं, दिमाग में रखते हैं और उसको ध्यान में रखते हुए डायरेक्ट हम लेजर में पोस्टिंग करते हैं। तो इस तरह से धीरे-धीरे प्रक्रियाबद्ध हमको आगे बढ़ना है जब हम क्रियात्मक प्रश्नों को हल करेंगे। अब जबकि हम खतौनी करेंगे यानी कि खाता बही बनाएँगे तो कुछ नियमों को भी हमको ध्यान में रखना होगा, जिसके अंतर्गत सबसे पहला, पहली बात यह है कि जनरल इसका आधार होना चाहिए, यानी कि जो आपने जनरल एंट्री बनाई है उसके आधार पर ही आपको पोस्टिंग करना है। नहीं भी बनाई है आपने, डायरेक्ट पोस्टिंग भी कर रहे हैं तो जनरल जो है वो आपका सही बनना चाहिए और उसके आधार पर पोस्टिंग होनी चाहिए। दूसरी एक बात ये ध्यान में रखनी है कि प्रत्येक जो व्यवहार है उनके लिए अलग-अलग खाता खोलना ही पड़ेगा। जैसे मान लीजिए नॉमिनल अकाउंट्स बहुत सारे हो गए, किराया दिया, वेतन दिया, कमीशन दिया, ब्याज दिया, सारे के सारे नॉमिनल, सारे के सारे एक्सपेंस। तो हम ये नहीं कह सकते कि सारे तो एक्सपेंसेस हैं, सारे के लिए हम एक खाता बना दें, ऐसा नहीं हो सकता। आपको सैलरी के लिए अलग अकाउंट, कमीशन के लिए अलग अकाउंट, इंटरेस्ट के लिए अलग अकाउंट, सबके लिए अलग-अलग खाता खोलना जरूरी है। तीसरा एक बात हमको ध्यान रखना है कि प्रत्येक व्यवहार का केवल एक ही खाता होता है। जैसे कैश ट्रांजैक्शन जो होते हैं वो जब हम जनरल को देखते हैं तो लगभग हर एंट्री में कैश ट्रांजैक्शन होते ही हैं। तो हमको ऐसे नहीं करना है कि हम बार-बार कैश के लिए एक अलग-अलग कैश अकाउंट बनाएं, जितने बार हमने परचेस किया सबके लिए हम अलग-अलग परचेस अकाउंट बनाएं, ऐसा नहीं करना है हमको। प्रत्येक व्यवहार के लिए हमको एक अकाउंट बनाना है। जितने परचेस हैं वो सारे के सारे एक परचेस अकाउंट में चले जाएँगे, जितने सेल है वो सारे के सारे एक सेल अकाउंट में चले जाएँगे। कैश रिलेटेड जितनी भी एंट्रीज है, चाहे वो कैश पेड हो चाहे वो कैश रिसीव हो, सारी cash related entries cash account में चले जाएँगी। तो प्रत्येक व्यवहार के लिए केवल एक ही खाता हमको बनाना है। अगला हमको जो यहाँ पे ध्यान रखनी है बात अगली वो ये है कि विपरीत एंट्री यानी अपोजिट एंट्री करनी है। जैसे कि हमने अभी एग्जाम्पल में देखा कि जो अकाउंट हम बना रहे हैं उस पर हम फोकस करेंगे कि वो क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है क्रेडिट, और फिर उसके डेबिट या क्रेडिट साइड में उसकी क्रॉस एंट्री, अपोजिट एंट्री जो होती है, विपरीत एंट्री जो होती है, वो हमको वहाँ पे लिखना है। यहाँ पर हमको बहुत ध्यान रखना है कि डेबिट में अगर हम लिख रहे हैं कुछ तो हम टू लिखेंगे या फिर हिंदी में लिखते हैं तो से, और क्रेडिट में हम कोई प्रविष्टि कर रहे हैं तो हम बाय लिखेंगे या फिर हिंदी में हम एंट्री कर रहे हैं तो को शब्द का यूज करते हैं।
अब एक बात यहाँ पर यह भी आती है कि जनरल पृष्ठ के बारे में हमने पढ़ा। मान लीजिए प्रश्न में जनरल पृष्ठ के बारे में कोई जानकारी दी गई है तो हम जनरल पृष्ठ को लिखते चलेंगे साथ में। आ, लेकिन अगर कोई जानकारी नहीं भी दी गई है तो क्योंकि ये एक प्रारूप है, एक नियमानुसार एक प्रारूप का निर्धारण किया गया है, तो भी आपको जनरल पृष्ठ वाला कॉलम अपने क्रियात्मक प्रश्नों को हल करते समय जरूर बनाना है। साथ ही आपको ये भी देखना है कि यहाँ पर जो फॉर्मेट है उसमें डेट जो है वो आपको ज़रूर डालना है। जिस डेट पे वो जनरलाइज हुआ है, जिस डेट पे जनरल पोस्टिंग उसकी की गई है, उस, उसी डेट पे आपको लेजर को लेके आना है। और यही कारण है कि आप देखते हैं कि डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड में डेट का कॉलम रहता है। और सबसे पहले आपको डेट डालना है और उसके बाद फिर उसकी एंट्री आपको करनी है और उसके बाद फिर आपको अमाउंट डालना है। शीर्षक का भी विशेष ध्यान आपको रखना है। कई बार आप खाता बनाते चलते हैं लेकिन वो खाते भी सही होते हैं, लेकिन आप शीर्षक डालना भूल जाते हैं कि कौन सा खाता आपने बनाया। तो जैसे ही आप खाता बही का कार्य प्रारंभ करते हैं, सबसे पहले आपको उसके ऊपर शीर्षक डालना है कि आप कौन सा खाता बना रहे हैं। तो ये कुछ छोटे-मोटे नियम हैं जिनको फॉलो करते हुए जब आप क्रियात्मक प्रश्नों को हल करेंगे तो बहुत आसानी से सही जो प्रश्न है, सही उसका जो हल है वो आप बना पाएंगे।